आप लोग सेटिंग्स एप्लीकेशन यहाँ पे चलाओगे, उसके बाद गाइस यहाँ पे देखो,
Welcome back to my new another video. So दोस्तों इस वीडियो के अंदर गाइस आज मैं आप लोगों को बताऊंगा गाइस आप लोग Realme C53 phone में गाइस आप लोग कैमरा वाटरमार्क पर गाइस आप लोग खुद का नाम कैसे लिख सकते हो, क्योंकि बहुत लोग गाइस आपको YouTube पर ऐसा करके वीडियो दे रहे हैं कि अगर आप लोग कैमरा एप्लीकेशन में जाओगे, उसके बाद सेटिंग में जाओगे, उसके बाद गाइस आप लोग यहाँ पे कैमरा पर गाइस खुद का नाम लिख सकते हो। सो दोस्तों इनको बोलते हैं गाइस कस्टम वाटरमार्क, जो कि वाटरमार्क के होता है आपका नाम वगैरह यहाँ पे होता है। सो दोस्तों बहुत सारा फोन में होता है। और गाइस बहुत लोग बहुत लोग आपको इस तरह इस तरह से गाइस बता रहा है कि गाइस Realme C53 phone में आप लोग किस तरह से कर सकते हो, मतलब ऐसा ऐसा वीडियो आपको बहुत ही यूट्यूब पर देखने को मिल जाएगा। सो दोस्तों अगर आप लोग यूट्यूब पर जाके सर्च करोगे Realme C53 camera watermark पर नेम कैसे लिखे, मतलब ऐसा करके अगर आप लोग यूट्यूब पर जाके सर्च करोगे ना तो गाइस आपको बहुत सारा ऐसा वीडियो देखने को मिल जाएगा जो कि गाइस बोलता है कि ये है गाइस Realme C53 और गाइस कैमरा पे गया, उसके बाद वाटरमार्क पे गया, उसके बाद देखो कस्टम वाटरमार्क लिखा है। मतलब कुछ भी फोन हाथ पे लेता है, लेने के बाद बोलता है कि गाइस यही Realme C53 है। मतलब क्या क्या गाइस आप लोग भी Realme C53 phone में गाइस कैमरा वाटरमार्क पर नाम लिख सकते हो कि नहीं, वही गाइस इस वीडियो के अंदर मैं आपको बताऊंगा। और अगर आप नाम लिख भी सकते हो ना तो गाइस डायरेक्टली प्रूफ हो जाएगा। सो दोस्तों अगर आप लोग मुझे Instagram पर अभी तक फॉलो नहीं किया तो गाइस जल्द से जाके फॉलो करो, और मुझे यूट्यूब पर अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो गाइस जल्द से जाके सब्सक्राइब करो, और गाइस इस वीडियो को अभी तक लाइक नहीं किया तो जल्द से लाइक करो। सो दोस्तों ज्यादा बकवास ना करके चलिए दोस्तों आज के इस वीडियो को शुरू किया जाए।
तो गाइस ये है मेरे पास Realme के तरफ से C53 smartphone, जैसे कि गाइस आप लोग यहाँ पर देख पा रहे हो Realme का ब्रांड, जैसे आप लोग यहाँ पर देख पा रहे हो। सो दोस्तों अभी हम लोग भी तो देखे इसमें कैमरा वाटरमार्क पर कहा कहीं हमारा नाम लिखा आता है, हम लोग भी तो देखे गाइस। सो दोस्तों आप लोग मुझे कमेंट करना कि वीडियो कैसा हुआ। सो दोस्तों सो दोस्तों ये जो हमारा कैमरा एप्लीकेशन है, मैं यहाँ पे अगर आप लोग जाते हो तो यहाँ पे सबसे पहले मैं यहाँ पे आप लोग एक फोटो खींच के यहाँ पे आप लोगों को दिखाना चाहूंगा। सो दोस्तों जैसे कि आप लोग यहाँ पे देख पा रहे हो, यहाँ पे यहाँ पे अभी तो कोई भी वाटरमार्क यहाँ पे नहीं है, लेकिन मैं गाइस आप लोग यहाँ पे ऑन करके भी दिखाता हूँ कि एक्चुअली यहाँ पे हमारा वाटरमार्क वगैरह आता है कि नहीं। सो दोस्तों हमारा जो कैमरा वाटरमार्क है कुछ इस प्रकार का है। सो दोस्तों अगर आप लोग सेटिंग्स एप्लीकेशन यहाँ पे चलाओगे, उसके बाद गाइस यहाँ पे देखो यहाँ पे आपको दो ऑप्शन यहाँ पे देखने को मिल जाता है, automatically add logo watermark. Guys अगर आप लोग ये ऑन करके कुछ फोटो वगैरह पे क्लिक करते हो ना, जैसे कि मैं यहाँ पे कुछ फोटो वगैरह पे लेता हूँ, उसके बाद हम लोग यहाँ पे देखता हूँ कि क्या हुआ। सो दोस्तों यहाँ पे आप लोग देखो, यहाँ पे यहाँ पे देखो Realme का लोगो, उसके बाद shot on Realme C53 108 megapixel, मतलब यहाँ पे सिर्फ Realme का नाम है, हमारा नाम कहाँ आया, यहाँ पे तो हमारा नाम आया ही नहीं। तो दोस्तों अभी हम लोग देखते हैं कि यहाँ पे हमारा जो नाम है यहाँ पे आने का एक्चुअली संभावना है कि नहीं। तो दोस्तों अगर हम लोग यहाँ पे भी क्लिक करें, उसके बाद guys automatically add water time stamp watermark. तो दोस्तों अगर हम लोग इसको भी यहाँ पे ऑन कर देते हैं ना, दोनों को ऑन कर देने करने के बाद अगर मैं यहाँ पे कुछ फोटो वगैरह पे शूट करूँ तो गाइस देखो यहाँ पे अभी लोगो जो है कुछ इस साइड पे आ चुके हैं। उसके बाद सेम नाम shot on Realme C53 एक सौ आठ एम पी, उसके बाद यहाँ पे टाइम वगैरह आ चुके हैं, देख सकते हो बारह बज के पचपन मिनट पर यहाँ पे फोटो शूट हुआ है। तो दोस्तों अभी तो यहाँ पे लिखा नहीं है कि कस्टम वाटरमार्क, यहाँ पे तो कहीं लिखा ही नहीं है, और लोग बोलता है कि इस तरह का आप लोग वाटरमार्क पर नाम लिख सकते हो। तो दोस्तों यहाँ पे कहीं पे किधर पे भी यहाँ पे यहाँ पे वैसा ऑप्शन यहाँ पे दिया ही नहीं गया है कि आप लोग कस्टम करके वाटरमार्क पर नाम लिखो, जिसके गाइस आप लोग यहाँ पे वाटरमार्क का जो नाम मतलब आपका फोन का नेम और वहाँ पे टाइम वगैरह रहेगा। लेकिन Realme का कुछ सीरीज में यहाँ पे दिया गया है, जैसे कि Realme C53 phone में उसमें भी नहीं है, C33 phone में भी नहीं है। मतलब ये जो फोन है ना इसमें गाइस क्या पता अपडेट आने के बाद वो सेटिंग आ सकता है, बट अभी इस फोन में तो आपको कैमरा वाटरमार्क पर कहीं भी यहाँ पे नाम मेंशन नहीं कर सकते हो कि अगर आप लोग कुछ भी यहाँ पे फोटो ऐसा ऐसा खींचोगे उसके बाद यहाँ पे आपका नाम जो आ जाएगा। सो दोस्तों अभी के लिए इस फोन में ऐसा कुछ सेटिंग नहीं है और गाइस आप लोग इसको ट्राई मत करना क्योंकि इसमें आप लोग गाइस कैमरा वाटरमार्क पर नाम गाइस नहीं लिख सकते हो। और गाइस अगर आपको कैमरा पर खुद का नाम लिखना है तो गाइस आप लोग मुझे कमेंट करो, मैं कैसा करके भी आप लोगों के लिए वो ट्रिक लेके आऊंगा कि आप लोग कैमरा पर वाटर कैमरा पर मतलब खुद का नाम आप लोग कैसे लिख सकते हो।
तो गाइस जैसा कि आप लोग देख पा रहे हो Realme C53 phone में गाइस कैमरा वाटरमार्क के अंदर कोई भी गाइस कस्टम वाटरमार्क का सेटिंग नहीं है, जो कि लोग आपको बेवकूफ बना रहा है। सो दोस्तों आप लोग बिलीव मत करना, जितना वीडियो वगैरह देखो सारे के सारे फेक है। सो दोस्तों आप लोग Realme C53 phone में आप लोग कोई भी कैमरा वाटरमार्क पर खुद का नाम गाइस नहीं लिख सकते, ये साफ है जैसे कि आप लोग यहाँ पे देखिए पाए। सो दोस्तों अगर आप लोगों को ये वीडियो पसंद है तो गाइस इस वीडियो को अभी लाइक करो और गाइस इस चैनल को गाइस अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो गाइस जल्द से सब्सक्राइब करो। दोस्तों आज के लिए इतना ही, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।